नमस्कार दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं छे राशियों पर बरसे की भोलेनात की गिर्पा मन चाही काड़ी, पंगला, पैसा जो चाहोगे वही होगा दोस्तो वैसे तो हिंदू धर्म में कई सारे देवी देवता होते हैं लेकिन इन सब में शिवजी यानि की भोलेनात को सबसे अधिक शक्तिशाली देवता माना जाता है यही कारण है कि भारत में सबसे अधिक मंदिर्वी शिवजी के हैं शिवजी को प्रसंद करने के लिए करणो भक्त रोज उनकी पूजा आराधना करते हैं ऐसे में शिवजी सभी पर एक साथ अपनी किर्पा द्रिष्टी बरसाने की बजाए समय समय पर सभी को इसका लाब देते हैं। इसी बात का ध्यान में रखते हुए आज मैं आपको ऐसी छे राशियों के बारे में बताने वाला हूँ जिनके उपर जल्दी ही भूले नात की किर्पा बरसने वाली है। इस बार ऐसा महा संयोग बन रहा है जिससे खास तोर पर इन चार राशियों को विशेश लाब मिलने वाला है। वैसे तो इन चार राशियों को इसका लाब मिलेगा लेकिन अगर बात की जाए राशियों का मिला जुला असर रहने वाला है। भगवान भोलेनात की किरपा दृष्टी रहेगी और इनको हर प्रकार के लाब मिलेंगे तो आई जानते हैं इनके बारे में नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं छे राशियों पर बरसे की भोलेनात की गरपा मन चाही काड़ी बंगला पैसा जो चाहोगे वही होगा राजयोग की वज़े से भगवान भोलेनात की कौन सी कौन सी वे राशिया हैं जिन पर उनकी दृष्टी रहने वाली है और उनकी किसमत चमकने वाली है अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जैब जरंग वली अवश्य लिखें और लाइक भी करें और मुझसे जुड़े रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ के बेल आइकन को दवाना ना भूले ताकि आपको हमारी सभी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे तो दोस्तो बात करते हैं इन चार राशियों के बारे में और उसके बाद उन दो राशियों के बारे में जिनको मिला जुरासर रहने वाला है सबसे पहले बात करेंगे उन चार राशियों की जिनकी शुरुवात बहुती शांदार होने वाली है उन्हें खुश कबरी मिलने वाली है पिछले कुछ महिनों में कोई खास काम निप्टाने की कोशिज कर रहे थे तो वे काम अब पूरे हो जाएंगे और इस दोरान आपके सा मनों काम न रखें बस इतना करने मातर से आपकी काफी साहता हो जाएगी आपको बहुत जादा फाइदा हो जाएगा क्योंकि आने वाला समय आपके लिए बहुत ही शुब है और आपके लिए भागेशाली साबित होने वाला है इसके साथ ही आपके जितने भी रुके हुए क जैसे आपको परिवार और भाई और बहनों का से अपनत्यों का महसूस भी होगा आपके लिए आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है अब हम बात करते हैं छे राशियों पर बरसे की भोलिना की गिरपा मन चाही काड़ी पंगला पैसा जो चाहोगे वही होगा नेक्स्ट राशी यानि कि दूसरी राशी के बारे में दूसरी राशी है करक राशी इस राशी के लिए लोगों की लाइफ बहुत ही शान्दा रहने वाली है सभी दुख इस वक्त आपके समाप्त हो जाएंगे और आपके राशी के लिए बहुत ही अच्छा योग बन रहा है मैं आपके जीवन में चल रही समस्या दूर होने की सभी कामनाई करता हूँ और अपने आप आपके दूर होने वाले सभी संक्रटों के लिए आपको सराना भी देता हूँ इस दोरान आप कोशिश करेंगे तो आप सफल भी अवश्य हो जाएंगे और आपका मनचाह काम पूरा हो जाएगा साथ ही स्वास्ति दृष्टी से भी ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है करकरासी वाले सौंबार को अगर शिवजी अगर्वति जला ते हैं या एक अगर्वति शिवजी को अरपनpected करते हैं तो इनकि जो भी मनोकामना है वैपन हो जो भी इनका कारव है, जिस कारव में आप सफलता पाना चाहते हैं, उसके बारे में आप अगर प्रार्थना करते हैं, तो आपको बहुत ही जल्दी प्राप्थ हो जाएगा, ऐ विभाहित लोगों की बात की जाए, तो इस समय में उनको नए-ने रिस्तों के ओफर मिलेंगे, और आपके लिए आने वाला समय बहुत ही शूब रहने वाला है, ज्यादतर काम के मामले में आपको खुश कबरी मिलेगी, इसके बाद बात करते हैं, नेक्स्ट रासी की, जो की रासी है कन्या रासी, इनके लिए आने वाला समय, इस समय पैसों के मामले में बागेशारी होन सबसे उत्तम समय आपके लिए यही रहने वाला है, आपके लिए इस समय के दोरान आपके पुराने फसे हुए पैसे आपको मिल जाएंगे, इस बात का पूरी तरह से योग बन रहा है, फुल मिलाकर कहें, तो कन्यरासी वालों को इस दोरान चांदी ही चांदी होने वाली है, आपको अगर उपाय के बारे में बात की जाए तो आपको यह कारे अवश्य करना चाहिए, आपको सोमवार को शिवजी को जल चड़ाना चाहिए, अगर आप शिवजी को जल चड़ाते हैं, तो आपके सारे सोचे हुए कारे पून हो जाएंगे, साथ ही बात की जाए सफलता के बारे में तो अभी तक आप जोकिम बरे हुए समझोते लेने से बच रहे थे तो इस समय आपको ऐसे समझोते मिलेंगे और आप इसमें सफल भी हो जाएंगे यह समय आपके लिए बहुती उत्तम है अगर आपने किसी को उधार दिया हुआ पैसा है तो आपको इस समय बापस मिल जाएगा और जहां कहीं भी आपका पैसा अटका हुआ था वह भी आपको वापस मिल जाएगा जल्दवाजी में आप खुद का नुक्षान करवा सकते हैं और अगर आप कोई नया कार करने के सोच रहे हैं तो इस समय में शुरू कर दो इसके बाद अब हम बात करते हैं अगली भाकेशाली राशी की अगली राशी जो भाकेशाली रहने वाली है वे राशी है तुला राशी तुला राशी वालों के लिए पैसों के मामले में आने वाला समय बहुत ही अच्छा है अगर आपको कोई परिशानी चल रही है तो वह इस समय में दूर हो जाएगी साथ ही आपके कारे पूर्ण होंगे अभी तक आपका जो काम अटका हुआ था वह अब खतम हो जाएगा ठकाम की वज़े से जो कारे आप अभी तक नहीं कर पा रहे थे वह इस समय आपको कर पाएंगे आपके अंदर की सारी गलत फहमी दूर हो जाएगी चाहें वह रिलेशनशिप के लियए हो और चाहें वह परिवार के लिए आपकी राशी के लिए यह समय अच्छा होने वाला है बस आपको सला दी जाती है कि आप हो सके तो सौंबार के दिन भगवान बोले नात को जल चड़ाए इसके बाद हम बात करते हैं अगली राशी की जईसे बोले नात की करपा प्रांद होने वाली है जिसे खुद गोले नाथ अपना आशिरवात देने वाले है वेर भागे साले राशी है कुमराशी के बारे में लोगों को नौफरी और बिजनिस के लिए लाब मिलेगा यदि आप कोई नय बिजनिस टार्ट करना चाहते हैं बिजनिस को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो यह समय बहतर तो रहेगा ही और भागे का भी पूरा साथ मिलेगा हो सके तो आपको एक कारे करना चाहिए कुमराशी वाले सौंबार के दिन बोले नाथ के नाम का जाब करें इसके लिए आप चाहें तो इनके मूल मंतर ओम नमश शिवाय इस मंतर का भी जाब कर सकते हैं यह दोस्तों वह बागे शाली रासी है सिह रासी की बात की जाए तो आपके लिए जो भी पुराने विवाद चल रहे थे इस समय में खतम हो जाएंगी बोले नाथ कि आपको विशेष किरपा मिलेगी अगर बात की जाए बिजनिसमेन के बारे में अगर आप बिजनिस करते हैं या फिर बिजनिस में कोई इन्वेस्टमेंट क्या हुआ है तो आपके लिए सफलता के योग बन रहे हैं अच्छा खासा फाइदा आपको मिलेगा अगर कोई नया काम स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए भी अच्छा समय है शेहत के मामले में बात की जाए तो सेहत स संबंदी सभी परिशानिया दूर होंगी और आप हर कारे में सफल होंगे पैसों के मामले में तो टेंशन लेना छोड़ी दे क्योंकि पैश संबंदी सभी परिशानिय आपकी इससमें खतम हो जाने वाली हैं कि इस समय अपने अंदर एक नई प्रकार की उर्जा का करेंगे आपको आने वाला समे में बहुत ही अच्छी अपसर मिलने वाले हैं इन अपसरों का आप लाव उठाएं ओरहर प्रकार से सफलता को भी म्राप्ट पाएंगे अगर बात कीजा अचानक धनलाब के बारे में तो आपको अचानक धनलाब के योग तो बनी रहे हैं ताकि आपकी इसमें आपको शेल्डी भी बढ़ सकती है आपका प्रमोशन हो सकता है या आपका बिजनिस भी आगे बढ़ सकता है आने वाले समय में आपको एक नहीं बलकि कई भेतरिन अफसर मिल सकते हैं आपके लिए अच्छे अफसर आपको आएंगे और आपके अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे आप अच्छा और मीठा बोल कर अपने कारे किसी भी समय पूरे कर लेंगे दोस्तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किन किन रासी को भूले नास की करका मिलने वाली है अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो आप इसे लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली भी वश्य लिखे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरू कर लें अगली वीडियो मिलते हैं तब तक लिए दे में जादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंग बली